नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारी शोव फिंटेन में आप देख रहे हैं नेशन मिलर और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान अकरवाल शुरुआत करते हैं फिंटेन के पहली कवर से जहां आज कारोबारी हफते के चौते दिन शेर बिजार में मुनाफ़ वसूदी के चलते बजार बड़त के बाद मामुली उचाल के साथ बंद हुई देखी गई Censex 144 points और Nifty 50 16 points की बड़त के साथ बंद हुआ Censex के 30 share में से 16 में तेजी और 14 shares में ग्रावट देखी गई वहीं बात करेंगा Nifty 50 की तो Nifty 50 में तेजी शेर में तेजी और 16 shares में ग्रावट रही HDFC Bank, XS Bank और Koatak Mahindra Bank के shares में आज सबसे ज़ादा तेजी देखी गई वहीं Infosys, Larsen, Antubro और Sun Pharma के shares में सबसे ज़ादा ग्रावट रही विदेशी निवेशिकों ने आज करीब 4,562 करोड रुपे के shares बेचे तो घरेलो निवेशिकों ने 3,508 करोड रुपे के share खरी देखी बटने अगली खबर की ओर जहां हम बात करेंगे सोनी और चान्दी के दामों में गिरावट की आज फिर सोनी और चान्दी के दामों में गिरावट देखे गई 24 कारट सोनी का भाव 179 रुपीज गिरकर 74,830 रुपीज प्रती 10 ग्राम और चान्दी के भाव में 3,500 रुपे गिरकर 88,311 रुपे प्रती किलो रहा स्ट्योहारी मॉसम सोने और चान्डी के दामों में गिरावट के कारण ज़ादा विख्री की संभावना बंती दिख रही है हलाकी बजार में अभी भी आश्रागा हिस्टिती बनी हुई है लेकिन जोलेर्स असोसिएशन का मानना है कि सुनी और चानी के दाम सुछ भी रहे लेकिन धंतेरस और दिवाली के समय क्योंकि भार के मानता नुसार इसे खरीरी शुप माने जाती है इसलिए मांग में सिलाज कोई कमी की संभावना नहीं है फिंटेर में बढ़ते हैं तीसरी खबर की ओर जहां आज पद्म विभूशन श्री रटन टाटा हमारे बीच नहीं रहे लेकिन वेक सच्चे विजनरी से अपने जीवन काल में उन्होंने करीब 45 स्टार्टप्स में निवेश किया था और वो भी तब जब स्टार्टप्स आर्टी तंगे से जूज रहे थे तब रटन टाटा ने उनके सपनों पर भरोसा किया और निवेश किया प्रमुकतोर पर आज उनमें से कई कंपणिया यूनिकॉन है जैसे लेंसकार, अरपिन कंपणी, फोस्क्रैप, ओला एलेक्ट्रिक, स्नाप दील आदी सफलता मिले के बाद तो कई लोग आ जाते हैं पर परिशानी में सही सला देना, भरोसा और मदद करना ऐसे व्यक्तित थे तरटन टाटा बढ़ते हैं अगे खबर के ओर जो हम बात करने वाले हैं श्री रटन टाटा के विविसाई जीवन के बारे में श्री रटन टाटा को लोग एक विविसाई के रूप में तो जानते ही थे लेकिन इसके लावा उन्होंने अपने परुपकार के जरिये कई जिंदगियां सवारी हैं देश में कैंसर रिसर्च और ट्रीक्मेंट को लेकर उनका योगदान सराहनिया हैं इस देश में टाटा मेंबुरियल कैंसर होस्पिटल सब उपर ही है श्रीयदन टाटा के सपोर्ट के कारण ही आज यह होस्पिटल देश यह कैंसर का इलाज का एक प्रमुखेंड रहे इसके अलावा टाटा ट्रस ने 2012 में कलकता में टाटा मेडिकल सेंटर चालू किया और 2017 में पॉब्लिक प्राइवेट पार्टर्शिप स्कीन के तहट आसम सरकार के साथ असम कैंसर केर फांडेशन की शिरुवाद की इसके अलावा मुंबई में जानवरों के इलाज के लिए टाटा ट्रस स्मॉल आनिमल हॉस्पिटल की शिरुवाद की बढ़ते हैं पांच वे खबर के ओर जहां हम बात करेंगे RBI के दिवाली तौफे के बारे में RBI ने एक एहम फैसले में कहा कि अब बैंक या NBFC से लोन लेने वाले गिराहकों को फ्लोटिंग रेट लोन पर प्री पेमिन चार्जेस नहीं रेने होंगे यानि वह लोन जिनके बयास दर निर्दारत नहीं है और जो RBI द्वारा घोशित रेपोरेट के अदार पर घटे अबढ़ते रहते हैं और अगर किसी ग्रहक ने इस स्कीन को लोन विकल्प के रूप में चुना है और ग्रहक EMI के लावा कोई अतरिक तराशी इस लोन में प्रिंसिपल अमाउंट में चुकता है तो उस राशी पर कोई भी प्रिपेमिंट चार्जे नहीं चुकाने होंगे गौटल अब रहे कि अभी कई बैंक और NBFC ऐसे पेमिंट पर 2-3 प्रतीशत का प्रिपेमिंट चार्ज लेती है क्योंकि इस राशी पर ब्यास की आये का नुकसान होता है फिंटेर में चटवी खपर पे हम बात करेंगे इरान- इसराइल संकट कौन है जारा तागतवर इरान- इसराइल युद ने सारी दुनिया को संकट में डाला हुआ है और भारत, अमेरिका, चीन, साइट काई देश इस युद्ध को रोकने के कोशिश कर रहे है लेकिर अगर युद इसिसी आती है तो दोनों देशों में कौन जारा तागतवर है जानते है इरान के पास फुल 11.80 लाग सेनिक है वहीं इसराइल के पास 6.70 लाग सेनिक है इरान के पास 42,000 वायू सेनिक है तो इसराइल के पास 89,000 वायू सेनिक है इरान के पास 3.50 लाग सेनिक है वहीं इसराइल के पास 5.26 लाग सेनिक है इरान के पास 18,509 सेनिक है तो इसराइल के पास 19,509 सेनिक है इरान के पास 186 लड़ा को विमान है तो इसराइल के पास 241 लड़ा को विमान है इरान के पास 1996 टैंक है तो इसराइल के पास 1370 टैंक है इरान के पास 19 सम्मरीन तो इसराइल के पास 5 सम्मरीन है बढ़े साथ में खबर कियो जो हम बात करेंगे Vodafone Idea अपडेट के बारे में दूर संचार विभाग ने Vodafone Idea Company से 4-5 साल का revival plan मांगा है सरकार जानना चाहते हैं कि company अपने spectrum बकाया कुछ चुका सकती है या नहीं याद रहे कि company की ऊपर 2.09 लाक करोड रुपे का बकाया है जिसमें से 1.30 लाक करोड रुपे तो सिर्फ spectrum बकाया राशी है company को दिया गया moratorium period 2025 में खत्म होगा और company की city देखते हुए लग नहीं रहा है company अराशी तई समय तर सीमा में चुका सकेगी फिंटर में आठवी खबर जहां ICIC security का ICIC bank में merger का रास्ता साब दिख रहा है national company law tribunal की हमदबाद bench ने ICIC securities को ICIC bank में बर्च करने की scheme और अरेंजमेंट को अनुमती दे दी है हलाके कुछ छोटे शरीधार को ने इस निर्णय का विरोध किया यह खबर आते ही शेर बिजार में ICIC bank के शेर में बड़ा देखने को मिल रही है फिंटर में बढ़ते हैं अगली खबर की ओर जोखी होने वाली है Ola Electric की बात पर Ola Electric पर एक संकाट गहराता हो नज़र आ रहा है ग्राकों की बढ़ती शिकायत के मद्दे नजर Central Consumer Protection Authority अब Ola Motor से खिलाफ Class Action लेने के तयारी कर रही है ऐसा इसलिए है कि गौर तलब है कि देश भर में करीब 10,000 ग्रापुली National Consumer Helpline पर Ola की खिलाए शिकायदर्च की है Central Consumer Protection Authority का अनुसार Ola Electric को 3 अक्टूबर को नोटेस बेजा था और उन्हें 18 अक्टूबर तक जवाब देने को कहा गया था लेकित Ola Electric इन शिकायतों को सुलजाने में कोई सायोग में ही कर रही है नए Consumer Act में Class Action लेने के प्रावदान है जिसके तहट अगर किसी कंपनी के खिलाफ बहुत सारी शिकायते मिलती है तो सरकार सबके लिए हरजाना देने की मांग कर सकती है फिंजन में दसवी खबर और आखरी खबर जिसमें Microsoft Edge Users को सरकार की तरफ से चितावनी मिली है इंडियन Computer Emergency Response Team ने Microsoft Edge Users के लिए एक बड़ी सुरक्षा चितावनी थी और कहा कि इस ब्राउजर में कई सुरक्षा कमजोलियां हैं जो किसी भी Cyber Attacker के लिए फायते मंग हो सकती है और अगर Attacker अपने सिस्टम की Security तोड़कर आपका सारा data चुरा सकता है जिससे आपको हानी हो सकती है तो आज के लिए Fintan is signing off and always remember safe investing is always happy investing हमारे साथ बने रहें देखते रहें और सुनते रहें Nation Mirror को